नमस्कार, स्वागत है आपका India News 28 में। आइए बात करते हैं मध्य प्रदेश की कुछ खास खबरों।
श्योपुर मध्यप्रदेश में पचास हजार रुपए इनामी गैंग का पर्दाफाश। मुख्य भूमिका में श्योपुर एसडीओपी रामतिलक मालवीय, कोतवाली टीआई रमेश डांडे के निर्देशन में सूबेदार अनिरुद्ध मीणा एवं उनकी टीम ने सराहनीय कार्य किया है। श्योपुर में ग्राम बहरावत के किसान के चार लाख सत्तर हजार रुपयों पर चोरों ने किया था हाथ साफ। मामला श्योपुर जिले के ग्राम बहरावत के किसान के साथ हुई चोरी की घटना का है, जहां किसान सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में अपनी केसीसी के पैसे निकालने के लिए आया था और उसने बैग से पाँच लाख बीस हजार रुपए निकाले और बैग में रखकर बाहर निकला, लेकिन किसान के उन रुपयों पर किसी चोर ने हाथ साफ कर दिया। आज श्योपुर एसपी द्वारा प्रेस वार्ता कर चोरी की घटना को अंजाम देने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया गया है। इस घटना के साथ श्योपुर एसपी नागेंद्र सिंह द्वारा ये खुलासे की बात और कही जा रही है, जो श्योपुर जिले में चर्चित लूटकांड बीजेपी के कद्दावर नेता मूलचंद रावत के यहाँ आज से 18 महीने पहले चोरी हुई थी, उसमें श्योपुर जिला पंचायत अध्यक्ष कविता मीणा के ससुर भाजपा नेता मूलचंद रावत के घर 15 लाख की डकैती हुई थी, उसमें भी कहीं ना कहीं चोरों का ही हाथ बताया जा रहा है। श्योपुर से मनोज कश्यप की रिपोर्ट।
किसान से वो उसका किसान क्रेडिट कार्ड का जो नकद राशि थी, करीबन पाँच लाख रुपए उसने बताए थे, वह एक बालक के द्वारा उसके बैग से चोरी कर लिए गए थे। इस पूरी घटना से यहाँ के किसान वर्ग में काफ़ी रोष था और पुलिस ने तत्काल इसमें एक टीम बना के सीसीटीवी फुटेज के आधार पे इस पूरे प्रकरण के खुलासे में सफलता हासिल करी है। इसमें मुख्य तौर पे सवाई माधोपुर की बावरिया गैंग के शामिल होने का हमें जानकारी मिली है। जो इसका मुख्य आरोपी है वह प्रहलाद, पिता राजेंद्र बावरिया, जो कि 14 वर्ष का बालक है, और इसके दो अन्य साथी सूरज और पवन उर्फ जुगनू, ये दोनों भी बावरिया समाज से ही हैं और ये सभी कच्ची बस्ती सवाई माधोपुर के निवासी हैं। इनका तरीका वारदात इस प्रकार का रहता है कि इनमें जो नाबालिग साथी रहता है इनका, यह बैंक के आसपास पहले अपने उसको शिकार को चिन्हित करता है, फिर उसके थैले को छीन कर अथवा धोखे से पैसे उसके निकाल कर जो है घटना को एक कारित करते हैं।